नमस्कार वन इंडिया हिंदी में आपका स्वागत है मैं हूँ शिवरा सिंग पंजाब में सियासी घमासान थमने का नाम नहीं ले रहा है अब केंद्र के एक फैसले से नया सियासी विवाद खड़ा हो गया है केंद्र द्वारा सीमय सुरक्षावल यानी बियसेप का अधिका पावताते हुए संगवाद पर हमला करार दिया है मीडिया रिपोर्ट्स के मताविक केंद्र ने बियसेप को अंतरश्ट्य सीमा से 50 किलोमीटर के भीतर छेत्र में तलासी लेने शंदिक्दों को गरपतार करने और जबती करने का अधिकार दे दिया है केंद्र के इस कदम न इसको लेके केंद सरकार पर हमला बोला है उन्होंने ट्वीट कर लिखा मैं अंतरश्ट्य सीमाओं के साथ 50 किलोमीटर के छेत्र में बियसेप को अतरिक्त अधिकार देने के भारत सरकार के एक तरफा फैसले की कड़ी निंदा करता हूं जो संगबाद पर सीधा हमला है मैं क इंद्रे ग्रह मंत्री अमिशा से इस असंगत निर्णे को तुरंत बापस लेने का ग्रै करता हूं वहीं पंजाब के ग्रह मंत्री सुक जिंदर रंदावा ने कहा हम इस फैसले की निंदा करते हैं ये संगिय धाचे का उलंगन है और पंजाब में भय का माहुल पैदा लोग इसे बरदास्त नहीं करेंगे रंदावा ने आगे लिखा पंजाब ने कभी सामप्रदाइक हिंसा नहीं देखी हम प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी से राजी की शांती भंग नहीं करने का अग्रै करते हैं वही दूसरी तरप कॉंग्रेस के पूर प्रदेस अध्यक में पंजाब का आदा हिस्सा के इन सरकार को सौपने में काम्याव रहे 25,000 बर किलोमीटर को अब ब्यस एप के अधिकार छेत्र में रखा गया है क्या हम अब भी राज्यों को अधिक स्वायत्ता चाहते हैं बहीं पूर मुख्यमंत्री कैप्टन अम्रेंदर सिंग ने के इन सर प्रक्त्र बलों को राजनीती में ना घसीटें बता दे के हाली में केंद्रे ग्रह मंत्राले ने पश्यमंगाल पंजावर और सम्में ब्यस एप के अधिकार छेत्र को 15 किलोमीटर से बढ़ा कर 50 किलोमीटर के भी तरता सीमा के साथ कर दिया है इस आदेश के बाद ब्यस साथ अटारी सीमा से लगवग 35 किलोमीटर दूर है इस खबर में फिलाल इत्राही तमाम अपडेट के लिए वने रहे है वन इंडिया हिंदी के साथ